आज इस वीडियो में बात करने वाले है, डिलिंक राप्टर में के सरसे एड्मिन पास्वट को चेन किया जाता है, इसके बारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं इसके लिए आपको Chrome Browser Open करना पड़ेगा, आपको इभी Browser Open कर सकते हैं तो यहां पर डिलिंक राप्टर का जो IP Address है इससे आप उपन कर लिजिए, 192.168.0.1 जो है, वो डिलिंक राप्टर का IP Address है तो यहां पर जो यह जो पासवड है, वो किस तरह से चेंड किया जाता है, इसके बारे मैं आपको बताने वाला हूँ ओके तो यहां पर हम लॉग इन कर लेते हैं, लॉग इन करने के बाद आपको यहां पर जो जाना है, वो उप्सन है Tools ओके जो ऐड्मीन पासवड अगर आपको चेंज करना है, तो यहां पर आपको टूल्स का अप्सन देखने को मिल जाएगा तो यहां पर लिख देने के बाद आपको यहां पर नीचे save setting का option देखने को मिल जएगा तो simply आप save setting कर दिजे जैसे save setting करोगी तो आपका जो admin password वो यहां पर change हो चुका है तो friends admin password एक router में इस तरह से change किया जाते हैं अगर आपके पास d-link router है तो d-link router में आपको इस तरह से admin password change करना है tools में आपको simply एक option मिल जाएगा तो friends किस तरह से open करना है आपको मैं फिर से बता देता हूँ यहां पर आपको router का IP लिखना है 192.10.0.1 जो है वो d-link router का default IP address है तो यहां पर यह open करने के बाद आपको tools में जाना है जैसे आप tools में जाओगे तो यहां पर आपको option देखने को मिल जाएगा password और verify password तो यहां से आप अपने हिसाप से कोई भी password रख लिजिए then आपको save setting करना है तो आपका जो password है वो यहां पर save हो जाएगा तो friends d-link router में admin password इस तरह से chain किया जाता है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो जारू से इस वीडियो को like किजीगा अगर आप चैनल में ने हो चैनल को अपी तक subscribe नहीं किया है तो जारू से चैनल को subscribe करें क्योंकि इस टाप के में वीडियो साब के लिए लात रहता हूं थैंक्स वाचिंग विल्टे नेक्षटे में तब तक लिए good bye